नमस्का, मैं सची प्रबासारस्वत, एसोसियेट रोफेसर हिंदी, राजकी कन्या मा विद्याले सीकर प्रेविध्यार्तियों, आज का पुने इस वीडियो में आपका स्वागत है आज का विशे है हमारा आचारे हजारे प्रसाद द्यूएदी, द्यूएदी जी के निबंद रचना विशेक विशिष्टाओं पर आज हम चर्चा करेंगे पिछले वीडियो में भी हमने आचारे हजारी प्रसाद युएदीजी के जीवन परीचर के बारे में और कुछ साइतिक रितियों की रचनाओं के बारे में चर्चा की थी उसी क्रम को आगे बढ़ाते वे आज हम करने जा रहे हैं निबंद रचना विश्यक विशिष्टाएं आचारी हजारी प्रसाद युएदी हिंदी निबंद विधा के मुर्धन रचना का माने जाता है इन्होंने विविद विश्यों पर निबंद रचना की है दिवेदी जी के अधिकांश निबंद विचारात्मक निबंदों की श्रणे में आते हैं इनमें अधितन विचारधारें किसी ले किसी रूप में विद्यमान हैं इन्होंने भारती संस्कृति के प्राचेन तथा अर्वाचेन सभी विश्यों को अपने निबंदों में स्थान दिया है। दिवेदी जी की निबंद रचना की प्रमुख विश्यष्टां को इस प्रकार से करेंगे। पहली विशिष्टा है दिवेदी जी के सब्वीन निबन भारती सब्विता और संस्कृति पर आधारित हैं जीवन और जगत की गहन अनुभूतियों से परिपूर्ण भी है आपके निबन्दों में प्राचीन्ता और नमिन्ता का अध्वितिय सामन्जिश्य देखने को मिलता है हजारी प्रसा दिवेदी जी की रजनाओं की अनुशिलन से इसपस्ट फ्रोजाता है कि आपका प्रकृति निरिक्षन उच्च कोटि का होने के साथ प्रभावत पादक एवं भावत तेजक है प्रकृति के विबिन गूपमों विशाल रिक्षो नाना वर्ण के पुष्मों से योग्त वन्ष्टि का सुक्ष्म विवेचल आपकी प्रकृति प्रेम का प्रती माना जाता है दिवेदी जी के निबन चिंतन और मनन से परिपूर्ण होने के साथ सुक्ष्म निरिक्षन तिक्ष्न द्रिस्टी गहन अनुबूती मौलिक विचारदारा पंडित पूर्ण तता ऐसाधारन वेदूश्य संपन है आपकी निबन मनोरंजक होने के साथ ही अत्यदिक लोकित की भावना से पूत प्रोत मानी जाते हैं दिवेदी जी के निबन्दों में भारती संस्कृति का सजीव चित्रन देखने के साथ साथ राश्ट्रिता की भावों की अजस्त्रधारा प्रवाहित हुई है आपके निबन्दों में विविद विश्यों का संगम हुआ है प्रमुक रूप से साहित्य, संस्कृति, जोतिश, योग, दर्शन, कला, धार्म, विज्ञान, इतिहास, भुगोल, कगोल, नाना प्रकार की विश्यों पर इनकी रचनाओं में वर्णन मिलता है दिवेदी जी ने संस्कृत साहित्य की विविविण विश्यों से संबंदित ग्रंतों का गहन अध्यन किया था जिसका प्रभाव इनके निबन्दों पर इस फ़स्ट रूप से परिलक्षित होता है आपने संस्कृत भाषा की प्राचिन साहित्य के साथ आधुनिक साहित्य का संबंद इस्थापित करने का भी सफन प्रयास किया है इस प्रकार से दिवेदी जी ने भारती परंपरा का नए सामाजिक दर्शन के साथ संबंद इस्थापित करने का प्रशंचनी प्रयास किया है दिवेदी जी के निबंद रचनाएं संस्कृत, पाली भाषा, प्राकृत भाषा, अपब्रांश, हिंदी, अंग्रेजी, बंगला, तिब्बती, उर्दू, फार्सी आधी भाषाओं के साहित्यक ज्यान से सजाए गई है दिवेदी जी ने इन भाषाओं के साहित्यक गईयान अध्यन किया तथा उनके सार्थ तत्वों को अपने निबंदों में प्रसंगा नुकूल उप्योग कर अपनी रचनाओं को गरिमा और प्रोड़ता प्रदान की है दिवेदी जी की कुछ निबंद रचनाएं उनकी स्वाधीन चिंतन का परिणाम भी है जो इनके वैक्तिक दृष्टिकों की परिचायक है दिवेदी जीने अपने निबंदों में बहुत सी साइतिक समश्यों को भी उके रहा है जैसे बाशा विश्यक विवाद, समिक्षा की सिध्धान्त, कविता का भविश्य, हिंदी की शक्ती, भारती साहिती की प्रान शक्ती, नए साहितिक दृष्टिकों, साहिते निर्मान का लक्ष, हिंदी प्रचार की समश्य, रसका व्यावारिक आर्थ, साहिते का नया रास्ता आदि विश्यों पर आपने जो मौलिक सार गर्वित विचार व्यक्त किये हैं वे आपके नमिन द्रिश्टिकॉन एम चिंतन की ध्योतक हैं दिवेदी जी ने अपने निबंदों के माध्यम से स्वास्त समिक्षा पद्रती को गरिमा प्रदान की थी हजारिमिसा दिवेदी ने अपने मौलिक चिंतन की वेग से नई नई साहितिक समिष्याओं के समाधान का मार्ग भी दिखलाया है इनकी रचना पद्रती में विश्यों की विविदता वर नवीन का विशेश रूप से उल्लेकनी है जिसके फल स्वरूप इनकी रचनाओं में कहीं संस्क्रतियों का संगम द्रिश्टी गोचर होता है तो कहीं जोतिष्ट के चमतकार देखने को मिलते हैं कहीं नाना प्रकार की कलाओं का विवरन मिलता है, तो कहीं सुन्दर सुन्दर प्राकरतिक द्रिश्यों की जाकी द्रिश्टिपत गामिनी होती है, तो कहीं राजमेनों की अंतापुर के जीवन की जाकी जलकती है, कहीं पक्षियों का कलरोग सुनाई पड़ता है, तो कहीं रत जड़ित आबुशनों की छटा जलकती है कही नाना भी द्वेश बुशा की जगमगाट दिखाई देती है आपकी निबंद रचना में प्रय आगमन शेली को अत्यदिक महतु प्रदान किया गए है जिसमें प्रथम किसी विशे का विवेचन करते हैं उसकी वैक्या करते हैं औ अंत में उसका निशकर्ष प्रस्तुत करते हैं दिवेदी जी के निबंदों में यत्र पत्र विनोद वैंगे के अवसर भी प्राप्त हुए हैं परन्तों इनके वैंगे कटू और तिक्ष नैग होते वे भी मर्म इसपर्षी बन पड़े हैं साथ ही वे रिदय पर चोट इस्थाई प्रभाव डालने वाले होते हैं हजारी प्रसाजी के चिंतन में मनेस्थिति के अनुरूपी आपकी रचना पद्रती भी परिवर्तन शीन रहती हैं इसलिए आपकी रचनाओं में जहां एक और प्रोड पांडित जलगता है तो दूसरी और सरलता सुबोधता सरस का बोल बाला द्रिश्टी गोचर होता है कहीं तीवर्ता एम्तिक्षंता देखने को मिलती है तो अन्यत्र अत्यन स्वभाविकता एम्कोमलता उलेखनी जान पड़ती है इसी प्रकार से भाशा संगटन में कहीं समास बोल का दिर्ग वाक्यावली का भान प्रतीत होता है तो इंदी निबंध साहिती के शत्र में अपना विशिस्ट स्थान रखते हैं विशरस सुबोध निबंध शेली के प्रतिस्ठापक हैं बहुत बहुत धन्यवाद